नमस्कार, क्या हाल चाल है? सब ठीक हैं? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अपना और अपने को ख्याल रखो और जब टाइम मिले तो वीडियो जरूर देखो। देसी देख, बिगर ब्रेक और बगैर लाग लपेट, बिल्कुल देसी अंदाज में। बसपा सुप्रीमो mayawati इंडिया गठबंधन को हिस्सा बन सके हैं और सोनिया गांधी उनके नाम की घोषणा कर सके हैं, यानी कि प्रधानमंत्री पद की दावेदारी मजबूती के साथ सोनिया गांधी mayawati को नाम ले के और घोषणा कर सके। ये सूत्रन के हवाले की खबर ही हमने आपको सबसे पहले बताई। या के बाद हमने कांग्रेस के कई सारे नेता हैं उनसे यह विषय में बात करी, उनकी प्रतिक्रिया जाननी चाहिए, उनकी प्रतिक्रिया भी आपको सुनाएंगे। लेकिन सबसे पहले एबीपी न्यूज़ की खबर है। क्या खबर है, बहुत गौर से सुनो और ये सारी चीज़ें किधर को बढ़ती हुई जा रही हैं ये समझने की कोशिश करो। सुनो, लोकसभा चुनाव में इंडिया गठबंधन ने बहुजन समाज पार्टी को अपने साथ लाने की कई बार कोशिश करी है, पर हर कोशिश नाकाम रही है। ये एबीपी की खबर है। बहुजन समाज पार्टी की मुखिया mayawati ने कई बार सामने आकर सोशल मीडिया पर पोस्ट भी करो है और वो अकेले चुनाव लड़ने की बात उन्होंने कई बार कही है। वो काई के साथ गठबंधन में शामिल नहीं होंगी कि कई बार कह चुकी हैं, पर सूत्रन की माने फिर यहाँ भी सूत्रन की माने तो अभी एक आखिरी मौको बचो हुआ है और ये मौको है आचार संहिता के लगने को। और सूत्रन की माने तो कांग्रेस पार्टी की मुखिया सोनिया गांधी की बहुजन समाज पार्टी की मुखिया mayawati ते अंदर खाने बातचीत जारी है और ये बातचीत आचार संहिता के बाद गठबंधन को एक नयो बल दे सके है। सूत्र कहमे है कि कांग्रेस पार्टी की कोशिश है कि वो इंडिया गठबंधन में बहुजन समाज पार्टी को भी साथ लानो चाहे। जाते या गठबंधन में बहुजन समाज पार्टी, सपा और कांग्रेस मिलकर एनडीए को एक बहुत बड़ी चुनौती दे सके। तो ये सूत्रन के हवाले की जो खबर है वो खाली अगर धुआं है तो आग जरूर होगी। तो बातचीत अंदर खाने बिल्कुल है चुकी है लगभग, बस औपचारिक घोषणा है नहीं बाकी है। और कांग्रेस के जो प्रवक्ता हैं प्रोफेसर अरुणेश यादव, कांग्रेस नेता सुमिति यादव, उनकी हम बाइट आपको सुनाएंगे, उनसे यह विषय में हमने चर्चा करी है वो भी आपको सुनाएंगे। अगर बसपा सुप्रीमो mayawati गठबंधन में शामिल हों तो देश को नक्शा ही बदल जाएगा, राजनीतिक नक्शा बिल्कुल बदल जाएगा। और आने वाले समय में अगर ऐसा हुआ तो फिर एनडीए गठबंधन आपको नज़र ही नहीं आवेगो। सीट दर सीट आप अंदाज लगाते हुए चले जाओ कोई भी सीट पे, इतना ज़्यादा मार्जिन होगो इंडिया गठबंधन को कि सामने वालों कैंडिडेट नज़र नहीं आवेगो। अब ये जो सूत्रन के हवाले की खबर है, ये खबर पुख्ता है में कोई बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। राजनीतिक लोग हैं, राजनीतिक लोग एंड टाइम पे भी अपनो जो फैसला है वहाँ पे कायम रह सके हैं और वह बदल भी सके हैं। हालांकि बसपा सुप्रीमो mayawati कई बार कह चुकी हैं, लेकिन जो सूत्रन के हवाले थे कि इन चैनलन की भी खबर आ रही है, उन सब के सुन के तो ऐसा लग रहा है कि अंदर अंदर मामलो बिल्कुल फिट है चुके हो और कांग्रेसी नेता लगातार यह बात को कह रहे हैं कि अभी इंतज़ार करो, अभी इंतज़ार करो, खीर गरम है, अभी इंतज़ार करो। सबकी आप बाइट सुनो, सबसे हमने चर्चा करी है या विषय में, वह चर्चा को भी एक बार सुनो।
पहली प्रतिक्रिया।
भाई देखो, हमने आपको पहले ही कहा था कि सही समय आने पे आपको जो है एक बहुत अच्छी सूचना मिलेगी। और बस अभी खीर गर्म है, थोड़ी ठंडी हो जाने तो दो तीन दिन का और इंतजार कर लो आप लोग, और आप लोगों को इतनी बढ़िया खबर मिलेगी। जितने हमारे बहुजन समाज के लोग हैं जो अभी कहीं ना कहीं संशय में हैं, घबराए हुए हैं, तो बहुत अच्छी खबर मिलने वाली है। और पूरा जो हमारी पिचासी परसेंट आबादी है उसके लिए बहुत शुभ सूचना हमारे इंडिया गठबंधन की तरफ से आने वाली है।
प्रतिक्रिया।
हम तो यही कहेंगे आइए, आपका इंतजार था, इतनी देर कर दी आपने, आपको तो पहले ही आ जाना चाहिए था। तो यदि बहन जी आ रही।
और हाँ, एक हमारी दरख्वास्त है आपसे कि खबर को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते रहो। खबर रुकनी नहीं चाहिए। हर बहुजन समाज के लोगन के फोनन में ये खबर पहुंचनी जरूर चाहिए, क्योंकि जागृति जब ही आवेगी। तो सीधो सीधो कहने को मतलब कि खबर को ठोकते रहो, ठोकते रहो, ठोकते रहो, दूसरे के फोन तक पहुंचा दो। और जैसे ही नई खबर आवेगी आपके सामने फिर हाजिर होंगे। जब तक के नहीं आ देसी देख बिगर ब्रेक बगैर लाग लपेट सिर्फ Swaraj Times पे। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।